11 जनवरी उन्नीस आज से 55 साल पहले आधी रात को एक ऐसी खबर आई थी जिसने पूरे देश को गमगीन कर दिया था। इस दिन सोवियत संघ के शहर Tashkent में भारत के दूसरे प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री की रहस्यमयी मौत हो गई थी। आखिर भारत के प्रधानमंत्री की मौत कैसे हुई थी? यह मौत थी या बहुत बड़ी साजिश? 55 साल बाद भी इस सवाल का जवाब नहीं मिला है। यह आज़ाद हिंदुस्तान का सबसे बड़ा राज है, लेकिन आज इस राज के पन्ने Khari Baat में तथ्यों, तर्कों और सबूतों के साथ खोले जाएंगे। आज Khari Baat में होगी एक प्रधानमंत्री की मौत की सबसे बड़ी पड़ताल। आज आप ये जानेंगे कि शास्त्री जी का शव नीला क्यों पड़ गया था, क्या उन्हें जहर दिया गया था। आज आप जानेंगे कि शास्त्री जी के शरीर पर काटे जाने के निशान क्यों थे। आज ये सवाल उठेगा कि देश के प्रधानमंत्री की रहस्यमयी हालात में मौत होती है और फिर भी उनका पोस्टमार्टम नहीं किया जाता है, आखिर क्यों? आज ये राज खुलेगा कि शास्त्री जी को जहर देने के शक में एक शख्स को Tashkent में हिरासत में लिया गया था। वो कौन था और उसे क्यों छोड़ दिया गया? आखिर उस थर्मस की मिस्ट्री क्या है जिसमें आखिरी बार शास्त्री जी ने पानी पिया था? क्या आप जानते हैं कि 55 साल में शास्त्री जी की मौत की सिर्फ एक बार जांच कराने की कोशिश हुई है, लेकिन कोई नतीजा निकलता इसके पहले ही उनकी मौत के दो सबसे बड़े चश्मदीद और राजदार एक भयंकर सड़क हादसे के शिकार हो गए। और आज ये राज भी खुलेगा कि क्या था Indira Gandhi का लाल बहादुर शास्त्री की मौत से कनेक्शन। लेकिन शास्त्री जी की मौत का राज क्या है, ये जानने से पहले बहुत ज़रूरी है ये जानना कि आखिर उनकी मौत किन हालात में हुई थी। सितंबर 1965 में भारत और पाकिस्तान के बीच भयानक जंग हो रही थी। देश की कमान लाल बहादुर शास्त्री के हाथों में थी। इस जंग में हिंदुस्तान की सेना ने पाकिस्तान को चारों खाने चित्त कर दिया। पाकिस्तान के साथ युद्ध ख-, युद्ध खत्म होने के बाद लाल बहादुर शास्त्री पाकिस्तान के राष्ट्रपति अयूब खान के साथ बातचीत के लिए सोवियत संघ के शहर Tashkent पहुंचे। सोवियत संघ के प्रधानमंत्री एलेक्सी कोसिजिन की मध्यस्थता में शास्त्री जी और अयूब खान के बीच पूरे 7 दिन तक बातचीत चली। 10 जनवरी 1966 की शाम 5 बजे शास्त्री जी और अयूब खान समझौते पर सहमत हो गए। इस समझौते को नाम दिया गया Tashkent समझौता। कहते हैं सोवियत संघ के दबाव में भारत ने पाकिस्तान को समझौते के तहत युद्ध में जीता गया हाजी पीर और तिथवाल इलाका लौटा दिया था। इस फैसले से सब हैरान थे क्योंकि कश्मीर घाटी के दोनों इलाके सामरिक रूप से बहुत महत्व के थे। खैर, इसी रात एक बजकर बीस मिनट पर शास्त्री जी की तबीयत अचानक खराब हो गई। उनके कमरे में ना बर्जर था ना फोन। वो खुद चलकर अपने निजी सहायक रामनाथ के कमरे में पहुंचे। शास्त्री जी की इस हालत को देखकर उनके साथ गए उनके पर्सनल डॉक्टर चुग को उनके कमरे में बुलाया गया। शास्त्री जी डॉक्टर चुग से कुछ कहना चाह रहे थे, लेकिन उनकी आवाज नहीं निकल रही थी। वो बार-बार अपने बिस्तर के पास रखे थर्मस की ओर इशारा कर रहे थे। डॉक्टर चुग ने उन्हें एक इंजेक्शन दिया, लेकिन सब बेकार रहा। वतन का ये लाल वतन से हजारों किलोमीटर दूर हमेशा हमेशा के लिए खामोश हो गया। शास्त्री जी का शव हिंदुस्तान पहुंचाया गया और उनके अंतिम संस्कार के पहले एक बहुत बड़ा विवाद शुरू हो गया। दरअसल Indira Gandhi नहीं चाहती थी कि लाल बहादुर शास्त्री का अंतिम संस्कार दिल्ली में हो, जिसके बाद लाल बहादुर शास्त्री की पत्नी ललिता शास्त्री ने आमरण अनशन की चेतावनी दे दी थी। हालांकि Indira Gandhi तब तक प्रधानमंत्री नहीं बनी थी, लेकिन शास्त्री के बाद प्रधानमंत्री बनने की रेस में वो बहुत आगे थीं। Indira Gandhi और ललिता शास्त्री के बीच हुए इस विवाद के बारे में लिखा है वरिष्ठ पत्रकार कुलदीप नैयर ने अपनी इस आत्मकथा एक जिंदगी काफ़ी नहीं में, जो इस वक्त मेरे हाथ में है। मैं आपको बता दूं कि कुलदीप नैयर शास्त्री जी के प्रेस एडवाइज़र थे और उनकी मौत के समय वो Tashkent में ही मौजूद थे और सारी घटनाओं के चश्मदीद थे। नैयर अपनी इस किताब के पेज नंबर 211 पर जो लिखते हैं उसे आप ध्यान से सुनिए। वो लिखते हैं कि अगर Indira Gandhi का बस चलता तो वो लाल बहादुर शास्त्री का अंतिम संस्कार उनके गृहनगर इलाहाबाद में करवाना पसंद करती। उन्होंने तत्कालीन कांग्रेस अध्यक्ष कामराज को यही सुझाव दिया था, जिसे कामराज ने ठुकरा दिया। शास्त्री का अंतिम संस्कार दिल्ली में किए जाने की मांग पर Indira Gandhi के नकारात्मक रवैये के बाद ललिता शास्त्री ने आमरण अनशन की धमकी दे दी। आखिरकार Indira Gandhi को झुकना पड़ा। दरअसल लाल बहादुर शास्त्री की रहस्यमयी मौत के ठीक बाद उनके परिवार को चुप कराने की कोशिशें शुरू हो गई थीं। शास्त्री जी का शव पूरा नीला पड़ चुका था, जिसे लेकर परिवार को शक हो रहा था, लेकिन उनकी बात कोई नहीं सुन रहा था। इस बात का सबूत है यह तस्वीर। शास्त्री जी के शव की इकलौती रंगीन तस्वीर है। इस तस्वीर में साफ नजर आ रहा है कि शास्त्री जी का चेहरा पूरा नीला पड़ चुका था। शास्त्री जी की मौत के पूरे चार साल तक चुप रहने के बाद आखिरकार उनकी पत्नी ललिता शास्त्री ने वो खुलासा किया जिसे जानने के बाद पूरे देश में हड़कंप मच गया। ललिता शास्त्री ने 14 अक्टूबर 1970 को उस समय देश की सबसे मशहूर मैगजीन रही धर्मयुग को एक सनसनीखेज इंटरव्यू दिया। इस इंटरव्यू में ललिता शास्त्री ने कहा कि एयरपोर्ट पर हम में से किसी को भी उनके शव के पास जाने की इजाजत नहीं दी गई। हरिकिशन ने मुझे बताया कि वो भी बड़ी हील हुज्जत के बाद उनके शव तक पहुंच सका था। शास्त्री जी के शरीर पर नीले धब्बे पड़े हुए थे। यहाँ तक कि शव को नहलाने के दौरान भी हमको उनके पास नहीं जाने दिया गया। उनका पूरा शरीर नीला पड़ने के साथ-साथ बुरी तरह से फूल गया था। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि उनका शरीर इस कदर फूल गया था कि उनके कुर्ते को बड़ी मुश्किल से निकाला गया, जबकि बनियान को तो फाड़ कर अलग किया गया। जब कुछ लोगों ने शास्त्री जी के चेहरे के धब्बों की तरफ इशारा किया तो किसी ने फौरन एक कटोरी में चंदन का लेप लाकर उनके पूरे चेहरे पर पोत दिया, लेकिन दाग इतने गहरे थे कि चंदन का लेप लगाने पर भी वो साफ नजर आ रहे थे। उनके पेट में प्लस के जैसे चीरे जाने का निशान था।
किसी को नहीं पता कि ये निशान कैसे आया। मेरे मन में तभी कुछ शक थे, लेकिन मैं इतनी व्यथित थी कि मैं इस बारे में किसी से कुछ कह नहीं सकी। ललिता शास्त्री ने इस इंटरव्यू में एक और खुलासा किया। उन्होंने बताया कि शास्त्री जी ने मरने से पहले अपने थर्मस की तरफ बार-बार इशारा किया था। जाहिर है उसमें रखे पानी में कुछ गड़बड़ थी जिसकी तरफ वो इशारा कर रहे थे। शास्त्री जी ने आखिरी बार इसी थर्मस से पानी पिया था जो उनके निजी सहायक रामनाथ ने दिया था। ललिता शास्त्री ने धर्मयुग को दिए इंटरव्यू में कहा था कि शास्त्री जी को थर्मस की तरफ इशारा करते देख वहां मौजूद लोगों को लगा कि वो पानी मांग रहे हैं, लिहाजा उनको फौरन पानी निकाल कर दिया गया। लेकिन उन्होंने पानी पीने की बजाय उसी थर्मस की तरफ एक बार फिर उंगली उठाकर इशारा किया, लेकिन बाद में यह थर्मस उनके सामान के साथ वापस भारत नहीं आया, इसे गायब कर दिया गया। उनके सामान के साथ उनकी निजी डायरी भी वापस नहीं आई। मैं नहीं जानती इन चीज़ों को किसने गायब किया। मैं हमेशा सोचती रहती हूँ कि शायद उन्होंने इस डायरी में मेरे लिए भी कुछ लिखा होगा, लेकिन वो क्या लिखा होगा मैं कभी नहीं जान पाऊंगी। मुझे लगता है कि मेरे पति की हत्या की गई है, लेकिन मैं नहीं जानती कि इसके लिए किसे जिम्मेदार ठहराना चाहिए। ललिता शास्त्री के सनसनीखेज इंटरव्यू के बाद पूरे देश में हंगामा मच गया। इसकी गूंज संसद में भी सुनाई दी। देश में जल्द चुनाव होने वाले थे। इसे देखते हुए Indira Gandhi की सरकार ने संसद में एक लिखित स्टेटमेंट जारी किया, जिसमें कहा गया कि शास्त्री जी के शव को सुरक्षित रखने के लिए उनके शरीर की एम्बॉम्बिंग की गई थी, जिसके तहत उनके शरीर में 3 लीटर स्पीड और फॉर्मलिन डाले गए। इसी वजह से उनका शरीर नीला पड़ गया था। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये था कि Tashkent में उस वक्त भयंकर ठंड पड़ रही थी। दिल्ली जहां शास्त्री जी का शव आना था, वहां भी ठंड का मौसम था। Tashkent से दिल्ली की फ्लाइट भी कुछ ही घंटों की थी। ऐसे में इस शव को इस तरह से सुरक्षित करने की जरूरत क्यों पड़ी? लिहाजा विपक्षी सदस्यों का आरोप था कि इस स्टेटमेंट में कई बातें छुपाई गई हैं। इंदिरा सरकार पर सबसे गंभीर आरोप लगाया समाजवादी नेता राज नारायण ने। ये वही राज नारायण हैं जिन्होंने 1977 में Indira Gandhi को रायबरेली से चुनाव में हराया और बाद में जनता पार्टी की सरकार में देश के स्वास्थ्य मंत्री बने। राजनारायण ने 18 दिसंबर 1970 को संसद में कहा कि लाल बहादुर शास्त्री एक गरीब के घर में पैदा हुए बालक थे जो बाद में इस देश का प्रधानमंत्री बन गया। इस सरकार ने पूरी कोशिश की कि लाल बहादुर शास्त्री को इस दुनिया से उठा लिया जाए। पूरे देश के लोग यही कह रहे हैं कि शास्त्री जी को उनके इशारे पर मारा गया है, जो खुद प्रधानमंत्री बनना चाहते थे। और Indira Gandhi का नाम इस लिस्ट में सबसे ऊपर आता है। Indira Gandhi अक्सर ये अफसोस जताती थीं कि हमारे घर का नौकर प्रधानमंत्री बन गया और मैं ऐसी ही रह गई। शास्त्री जी को मरवाया गया है, लेकिन इस नालायक सरकार ने उसकी जांच के लिए कमेटी भी नहीं बनाई। शास्त्री जी के निजी सहायक रामनाथ ने लोगों को बताया है कि उन्हें किस तरह से फुसलाया जा रहा है और किस तरह से उसे धमकियां दी जा रही हैं। विपक्षी सदस्यों का आरोप था कि शास्त्री जी की मौत पर ठीक तरह से बहस ना हो सके, इसलिए सरकार ने संसद सत्र के आखिरी दिन स्टेटमेंट पटल पर रखा है और हुआ भी यही। संसद अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दी गई और मार्च 1971 में देश में नए आम चुनाव हो गए। लेकिन जब संसद में बहस हो रही थी तब एक शख्स बेहद परेशान था। इस शख्स का नाम था टी एन कौल, जो उस समय भारत के विदेश सचिव थे। ये वही टी एन कौल थे जो शास्त्री जी की मौत के समय सोवियत संघ में भारत के राजदूत थे और भारत पाकिस्तान वार्ता के दौरान Tashkent में ही मौजूद थे। टी एन कौल के रसोइये मोहम्मद जान ने ही आखिरी बार लाल बहादुर शास्त्री के लिए खाना बनाकर दिया था। लेकिन सबसे बड़ी बात यह थी कि कश्मीरी पंडित टी एन कौल नेहरू गांधी परिवार के बेहद खास और करीबी थे। इतना ही नहीं, कौल को सोवियत संघ का कट्टर समर्थक भी माना जाता था। शास्त्री जी की रहस्यमयी मौत में टी एन कौल को लेकर वरिष्ठ पत्रकार कुलदीप नैयर को भी शक था। 2010 में मैंने खुद लाल बहादुर शास्त्री की मौत पर इंडिया टीवी में एक डॉक्यूमेंट्री बनाई थी, जिसके लिए कुलदीप नैयर का भी इंटरव्यू लिया गया था और अपने इंटरव्यू में कुलदीप नैयर ने कौल पर शक जाहिर किया था। इतना ही नहीं, कुलदीप नैयर ने अपनी इस आत्मकथा एक जिंदगी काफ़ी नहीं के पेज नंबर 208 पर इस बारे में लिखा है। नैयर लिखते हैं कि टी एन कौल तब विदेश सचिव थे और शास्त्री की हत्या के षड्यंत्र में उन्हें भी भागीदार ठहराया जा रहा था। ये बड़ा वाहियात आरोप था कि रूस समर्थक Indira Gandhi को सत्ता में लाना चाहते थे, इसलिए टी एन कौल द्वारा भेजे गए खाने में जहर मिला दिया गया था। तब टी एन कौल ने मुझसे संपर्क किया और कहा कि मैं बयान जारी करके ये कहूं कि शास्त्री की मौत दिल के दौरे से हुई थी। जब मैंने उनसे कहा कि मैं किसी संसदीय बहस में नहीं उलझना चाहता हूं तो वो मुझ पर बहुत ज़्यादा जोर डालने लगे। कौल के बार-बार अनुरोध करने के बाद मैं उस दिन से ये सोचने लगा कि क्या शास्त्री की मौत सच में दिल के दौरे से हुई थी। सोचिए, कौल की इस हरकत ने शास्त्री जी की मौत के चश्मदीद रहे कुलदीप नैयर के मन में भी शक डाल दिया कि दाल में जरूर कुछ काला था। दरअसल इसकी वजह थी टी एन कौल का रसोइया मोहम्मद जान, जिसने आखिरी बार एक रूसी रसोइये अहमद सतारोव के साथ मिलकर शास्त्री जी के लिए खाना बनाया था। मोहम्मद जान इस देश का एक हाई प्रोफाइल रसोइया था। वो कौल से पहले पूरे 11 साल तक मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का भी रसोइया रह चुका था। शास्त्री जी की मौत के कुछ घंटों बाद ही सोवियत खुफिया एजेंसी केजीबी ने मोहम्मद जान और रूसी रसोइये अहमद सतारोव को गिरफ्तार कर लिया था। इस गिरफ्तारी का राज पहली बार खुला था उन्नीस में जब ब्रिटिश अखबार द टेलीग्राफ ने इस खबर को छापा था। बाद में जाकर 2013 में खुद अहमद सतारोव ने रूसी वेबसाइट रशिया बियॉन्ड को एक इंटरव्यू दिया, जिसमें उसने अपनी गिरफ्तारी के बारे में सारी जानकारी देते हुए कहा कि केजीबी के अफसर ने मुझे सुबह चार बजे जगाकर बताया कि भारतीय प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री की मौत हो गई है और यह शक है कि उन्हें जहर दिया गया है। इसके बाद मुझे हथकड़ियां लगाकर Tashkent से 30 किलोमीटर दूर एक कस्बे में तहखाने में बंद कर दिया गया। कुछ देर बाद केजीबी के लोग भारतीय रसोइये मोहम्मद जान को भी लेकर वहां आ गए। हमें लगा कि ज़रूर इसी रसोइये ने शास्त्री को जहर दिया होगा। हालांकि बाद में केजीबी ने अहमद सतारोव और मोहम्मद जान दोनों को सबूतों के अभाव में रिहा कर दिया। लेकिन बड़ा सवाल यह है कि इस राज को भारत सरकार ने इतने सालों तक क्यों छुपा कर रखा। यहां तक कि 1970 में इंदिरा सरकार ने शास्त्री जी की मौत पर जो स्टेटमेंट जारी किया था उसमें भी इस गिरफ्तारी का जिक्र नहीं था। हैरत की बात है कि जिस मोहम्मद जान पर देश के प्रधानमंत्री को जहर देने का आरोप लगा था, उसे बाद में दिल्ली में राष्ट्रपति भवन का रसोइया नियुक्त कर दिया गया। ये बात समझ से परे है कि मोहम्मद जान जैसे संदिग्ध को आखिर तत्कालीन Indira Gandhi सरकार ने ये इनाम क्यों दिया। लेकिन इस मामले में सिर्फ इनाम ही नहीं दिया गया, बल्कि कुछ लोगों को भयंकर सजाएं भी मिली और इन्हीं में से थे शास्त्री के निजी चिकित्सक डॉक्टर चुग और उनका निजी सहायक रामनाथ। ये दोनों शास्त्री जी की मौत के अहम चश्मदीद गवाह और राजदार थे, लेकिन दोनों संदिग्ध हालात में सड़क हादसे के शिकार हो गए। दरअसल मार्च 1977 में आम चुनाव होने वाले थे। चुनावों में कांग्रेस की हार तय थी और यह माना जा रहा था कि जनता पार्टी सत्ता में आते ही शास्त्री जी की मौत की जांच के लिए एक आयोग का गठन कर सकती है। लेकिन चुनावों से कुछ दिन पहले वो हुआ जो इस साजिश और शक को और पुख्ता बना देता है। शास्त्री जी के पर्सनल डॉक्टर चुग की कार को एक ट्रक ने टक्कर मार दी, जिसमें डॉक्टर चुग, उनकी पत्नी और उनके बेटे की घटना स्थल पर ही मौत हो गई। वहीं शास्त्री जी के निजी सहायक रामनाथ को शास्त्री जी के घर के पास ही एक बस ने टक्कर मार दी। हालांकि रामनाथ जिंदा तो बच गया, लेकिन इस दुर्घटना में उसने अपना मानसिक संतुलन खो दिया और वो किसी गवाही के लायक नहीं बचा। रामनाथ के बारे में ये जानकारी मुझे खुद उसके बेटे ने साल 2010 में दी थी, जब मैं इंडिया टीवी में शास्त्री जी की रहस्यमयी मौत पर एक डॉक्यूमेंट्री बना रहा था। वहीं डॉक्टर चुग की मौत का मामला तो खुद संसद में भी उठा था। 24 जून 1977 को सीपीएम के सांसद ज्योतिर्मय बसु ने लोकसभा में कहा था कि ट्रक ने डॉक्टर चुग की कार को पीछे से टक्कर मारी थी। टक्कर के बाद डॉक्टर चुग कार से बाहर निकले, लेकिन इसी दौरान उसी ट्रक ने उनको दोबारा टक्कर मारकर कुचल दिया। सामान्य तौर पर ऐसा किसी हादसे के दौरान नहीं होता है। 1970 के आखिरी में विपक्ष के कई नेता शास्त्री जी की रहस्यमयी मौत के मामले में Indira Gandhi पर लगातार आरोप लगा रहे थे और इसकी वजह थी Indira Gandhi का सोवियत संघ का कट्टर समर्थक होना। विपक्ष के नेताओं का आरोप था कि निष्पक्ष लाल बहादुर शास्त्री की तुलना में Indira Gandhi सोवियत संघ के लिए फायदे का सौदा थी। Indira Gandhi के प्रधानमंत्री बनने के बाद जिस तरह से भारत सोवियत संघ के खेमे में शामिल हो गया था, उससे इस आरोप को मजबूती भी मिल रही थी। यहां तक कि सरदार वल्लभ भाई पटेल के बेटे दहिया भाई पटेल का भी यही मानना था। दहिया भाई पटेल राज्यसभा में सांसद थे और शास्त्री जी की मौत के बाद से ही इस मामले को संसद में जोर शोर से उठा रहे थे। उन्होंने इस विषय पर एक बुकलेट लिखी थी जिसका नाम था वॉज शास्त्री मर्डर्ड, यानी क्या शास्त्री की हत्या हुई थी। इस बुकलेट में सरदार पटेल के बेटे दहिया पटेल ने लिखा था कि सभी जानकार ये मानते थे कि शास्त्री जी ने भले ही Tashkent समझौते पर हस्ताक्षर कर दिए हों, लेकिन भारत लौटकर वो सियासी दबाव और विरोध में समझौते को पलट सकते हैं। लेकिन समझौते के फौरन बाद अगर शास्त्री जी की मौत हो जाती है तो समझौते को लेकर किसी किस्म का विरोध नहीं होगा। Tashkent समझौते को शास्त्री जी का अमन के लिए किया गया आखिरी बड़ा काम समझा जाएगा और हिंदुस्तानी आवाम अपने शहीद नेता के सम्मान के खातिर Tashkent समझौते को आसानी से स्वीकार कर लेगा। दहिया पटेल ने जो कहा था वो सही साबित हुआ था। शास्त्री जी की मौत के बाद Tashkent समझौते की शर्तों पर किसी ने भी कोई सवाल नहीं उठाया, लेकिन एक सवाल ऐसा था जो बार-बार उठाया जाता था और वो था लाल बहादुर शास्त्री और Indira Gandhi के बेहद खराब रिश्ते। जी हां, शास्त्री जी के प्रधानमंत्री बनने के बाद से ही Indira Gandhi उन्हें नापसंद करने लगी थी। ये बात मैं नहीं कह रहा, बल्कि ये बात लिखी है जम्मू कश्मीर के पूर्व महाराज और कांग्रेस के वरिष्ठ नेता कर्ण सिंह ने अपनी आत्मकथा में। वो अपनी आत्मकथा के पेज नंबर 334 पर लिखते हैं कि ये सभी जानते थे कि Indira Gandhi लाल बहादुर शास्त्री के मंत्रिमंडल में खुश नहीं थीं। मुझे लगता है कि शास्त्री जी से उनके निजी संबंध कभी सौहार्दपूर्ण नहीं रहे। उन दिनों यह अफवाह गर्म थी कि शास्त्री जी के Tashkent से लौटने के बाद वो मंत्रिमंडल से इस्तीफा दे देंगी, लेकिन नियति को कोई और ही योजना थी। Indira Gandhi शास्त्री जी के मंत्रिमंडल में सूचना एवं प्रसारण मंत्री थीं, लेकिन वो खुद के लिए विदेश मंत्री जैसा अहम पद चाहती थीं। कहते हैं कि इसी वजह से वो शास्त्री जी से नाराज रहती थीं। ये बात मैं नहीं कह रहा, बल्कि इस बात को लिखा है भारतीय इतिहास के एक महान पत्रकार इंदर मल्होत्रा ने। टाइम्स ऑफ इंडिया के पूर्व संपादक इंदर मल्होत्रा Indira Gandhi को बेहद करीबी से जानते थे। उन्होंने Indira Gandhi की बायोग्राफी भी लिखी थी और इसी बायोग्राफी में इंदर मल्होत्रा ने लिखा था कि एक रविवार की सुबह मैं Indira Gandhi से दिल्ली के एक होटल में मिला। उन्होंने मुझे बताया कि शास्त्री ने स्वर्ण सिंह को विदेश मंत्री बना दिया है, जबकि नेहरू हमेशा विदेश मंत्रालय अपने पास रखते थे।
Indira Gandhi ने गुस्से में आगे कहा कि क्या यह फैसला लेने से पहले शास्त्री जी को मुझसे या फिर वित्त मंत्री टीटी कृष्णमाचारी से सलाह नहीं लेनी चाहिए थी? मैं यह पद नहीं चाहती, लेकिन फिर भी मुझसे सलाह ली जानी चाहिए थी। Indira Gandhi विदेश मंत्री बनना चाहती थी और शास्त्री जी उन्हें यह पद नहीं दे रहे थे। इस पर अगर आपको वरिष्ठ पत्रकार इंदर मल्होत्रा की लिखी बातों पर यकीन नहीं हो रहा है तो फिर आपको एक दूसरे वरिष्ठ पत्रकार कुलदीप नैयर की इस किताब को पढ़ना चाहिए। इस किताब के पेज नंबर 180 पर वो लिखते हैं कि एक बार शास्त्री जी ने मुझसे जानना चाहा था कि मेरी नज़र में सबसे अच्छा विदेश मंत्री कौन हो सकता है। उस समय विदेश मंत्रालय शास्त्री जी के पास ही था, लेकिन बीमारी की वजह से डॉक्टरों ने उन्हें काम का बोझ कम करने की सलाह दी थी। मैंने उन्हें Indira Gandhi का नाम सुझाया। इस पर शास्त्री जी बोले कि नैयर साहब, आप राजनीति नहीं समझते। Indira Gandhi प्रधानमंत्री बनना चाहती हैं, विदेश मंत्री बनने से उनका महत्व बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। शास्त्री जी की ईमानदारी और अपनी अनदेखी से Indira Gandhi परेशान हो गई थी। शास्त्री जी के होते हुए उन्हें राजनीति में अपना कोई भविष्य नजर नहीं आ रहा था, लिहाजा वो सब कुछ छोड़ छाड़ कर लंदन में बसने का प्लान बना चुकी थी, जहां उनके दोनों बेटे राजीव गांधी और संजय गांधी उस वक्त पढ़ाई कर रहे थे। ये बात खुद Indira Gandhi ने अपनी बेहद करीबी अमेरिकी दोस्त डोरोथी नॉर्मन को एक पत्र में लिखी थी। इंदिरा का ये पत्र खुद डोरोथी नॉर्मन ने अपनी किताब Indira Gandhi letters to an American friend में प्रकाशित किया था। इस पत्र में Indira Gandhi ने डोरोथी नॉर्मन से लंदन में बसने के लिए होने वाले खर्चे और अपने पिता नेहरू की किताबों से मिलने वाली रॉयल्टी पर बात की थी। दरअसल हुआ यूं था कि लाल बहादुर शास्त्री ने Tashkent जाने से ठीक दो दिन पहले 31 दिसंबर 1965 को वित्त मंत्री टीटी कृष्णमाचारी को बर्खास्त कर दिया था। कृष्णमाचारी Indira Gandhi के बेहद करीबी माने जाते थे। कुलदीप नैयर ने इस बारे में अपनी आत्मकथा के पेज नंबर एक सौ छियानवे पर जो लिखा है उसे आप ध्यान से सुनिए। टीटी कृष्णमाचारी के इस्तीफे के बाद Indira Gandhi को लगने लगा था कि अब उनके दिन भी पूरे हो गए हैं और किसी भी दिन उनका भी पत्ता कट सकता है। Indira Gandhi के काफ़ी नज़दीकी माने जाने वाले दिनेश सिंह के अनुसार वो इंग्लैंड में बसने की सोचने लगी थी। उन्होंने वहां रहने के लिए होने वाले खर्चे और नेहरू की किताबों से मिलने वाली रॉयल्टी के बारे में भी पता करवाया था। Indira Gandhi को एहसास हो चुका था कि भारत पाकिस्तान युद्ध के बाद शास्त्री की ताकत बढ़ गई है और उन्हें देश के हीरो के रूप में देखा जाने लगा है। Indira Gandhi लंदन बसने का तो सोच ही रही थी, बल्कि प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री भी उनको भारतीय राजनीति से दूर लंदन भेजना चाह रहे थे। ये सनसनीखेज खुलासा किया था वरिष्ठ पत्रकार इंदर मल्होत्रा ने अपनी किताब Indira Gandhi में। वो इस किताब में लिखते हैं कि टीटी कृष्णमाचारी के इस्तीफे की खबर मिलने के बाद मैं Indira Gandhi के घर पहुंचा। Indira Gandhi ने तत्काल मुझसे कहा कि अब मैं मंत्रिमंडल से बाहर फेंकी जाऊंगी, वैसे भी अब इस कैबिनेट में रहने के लिए कुछ नहीं बचा है। कृष्णमाचारी के इस्तीफे से Indira Gandhi आहत थी क्योंकि वो नेहरू के वफादार थे। Indira Gandhi अब एक बार फिर सब कुछ छोड़कर लंदन जाने का मन बना चुकी थीं। उन्हें इस बात का भी शक था कि शास्त्री भी यही चाहते हैं। लाल बहादुर शास्त्री ने अपने सलाहकारों को ये गुप्त बात बताई थी कि Indira Gandhi का दिल्ली की बजाय लंदन में रहना बेहतर होगा। शास्त्री Indira Gandhi को ब्रिटेन में भारत का हाई कमिश्नर का पद देना चाह रहे थे, लेकिन इस देश की नियति ने कुछ और ही सोच रखा था। लाल बहादुर शास्त्री एक ताबूत में बंद होकर Tashkent से भारत लौटे और हमेशा के लिए ब्रिटेन में बसने की सोच रही Indira Gandhi इस देश की प्रधानमंत्री बन गई। निश्चित तौर पर लाल बहादुर शास्त्री की मौत का Indira Gandhi को राजनीतिक लाभ मिला, लेकिन सीधे-सीधे ये कह देना गलत होगा कि शास्त्री की मौत के पीछे Indira Gandhi का हाथ था। हाँ, ये ज़रूर है कि लाल बहादुर शास्त्री की मौत सामान्य नहीं थी, बल्कि एक साजिश थी और इस साजिश के पीछे कौन था ये तभी सामने आ सकता था जब इसकी ईमानदारी से जांच करवाई जाती, जो कभी की ही नहीं गई। देखा जाए तो अभी भी देर नहीं हुई है, भारत सरकार को देश के इस लाल की रहस्यमयी मौत की जांच करवाना चाहिए, शायद कोई सच सामने आ सके, वरना तो इस देश के लोग इतिहास भूलने की बीमारी के पुराने मरीज रहे हैं और क्या पता एक दिन शायद ये लोग देश के सबसे ईमानदार प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री को भी भूल जाएं। फिलहाल Khari Baat Prakhar Ke Sath में इतना ही। आप चाहें तो मुझसे जुड़ने के लिए मेरे Facebook पेज प्रखर श्री 78 को लाइक कर सकते हैं और अगर Twitter पर आप मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो मेरा Twitter हैंडल है प्रखर श्री 78। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Capital TV को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।